कोञ्सिपेशन ह pesos जो के लोगे को सिगायत है कि मैं शीकात हूँ कि कोई सब्सक्राइब करका में असली मतलब को समझाय अब को मतलब है इन दिस वीडियो। आप्स अपारोक्ट हमें क्या ना है कौशी उठीक कैन है, छोगे हैं ल हमें कब्लाट ज़या है तो इसके बारे में पूरी डीटेल वीडियो है पूरा एंड तक दिएगा इसके मत करीगा वीडियो थोड़ी लंबी है लेकिन आपको मज़ा आएगा और आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आज की जो वीडियो है वो है कॉनस्टिपेशन की उपऱ के कुछ लोग सोदेल 10 कि यारम हमें कॉस आपको इस वीडियो में पूरा बताओंगा कि की कॉस्टिपेशन की हमें बाइट तो मैं आज आज आपको इस वीडियो में पूरा पताऊंगा कि कॉंस्टिपेशन की कॉज़े सिंटम्स वगएरा क्या है और आप इससे कैसे निजात पा सकते हैं इस वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको दो डिस्क्लेमर दूँआ कि पहली बात मैं डॉक्टर नहीं हूं और फिटनेस के हवाले से जो भी मैं आपको गाइड दूँआ है और आप उसको एपलाए कर सकते हैं हैं पहां है है दूसरी बात आपको वहम नहीं जाना practiced कुछ लोग भाइ मि होता है जंखते हैं बाई दोका सबस्рокमिक कावारा सबस्क्राइब और हम जानने की कोशिश करते हैं कि सबसे पहले समझारे हैं आप झद आप कोई आप क्वाई आप फोगते निवाला खाते हैं में आप खाना। छो दो आप का interessation शुरू हो जाता है फौरत भी इस कोαन हो serious जाता है जाता है उसके बाद वो खाना आपका प्रोड़क्ट जो है वो small intestine में जाता है small intestine में जाता है वो और small intestine से जल्दी पास होता है small intestine से जब वो पास होता है तो वो colon में store जाता है colon which is called large intestine large intestine में जब वो store होता है तो उसके बाद colon जो है वो थोड़ा absorb पर लेता है कोलिंजलाज इंडष्ट्राइन फ़ोग थोड़ा पानी एबजॉबब कर लेता है और फ़ोग तो आपका स्टूल विज्की उस काल वेस्ट मेंतिरियल मेज्ड फ़ोडinea Eliot जो आप रिलीस करते हैं उससे पानी स्टोर कर पर लेता है और एब्सॉप कर लेता है पानी तो वह उसको आपकी वेस्ट को सक्त बना देता है स्टूल को सक्त बना देता है सही है जब वह वहां से पास आउट होने लगता है लाच इंडस्टाइन से तो वह रेक्टम की तरफ आ जाता है यह पर आपके ब्रें को इंडिकेशन मिलती है कि हाँ यार मुझे अब जरूरत है वेस्ट को पास करने की जब आप पास करते हैं तो आपके माइं पे एक इंडिकेशन आती है और जब आप वह पास करते हैं तो आपको पहली बात दर्द होता है दर्द होने के साथ साथ आपको कुछ ऐसा लगता है कि मेरा वेस्ट मैटीरियल जाथ सही से पास नहीं हुआ या आपका जो फूड है वह सही से डाइजेस्ट नहीं हुआ उसने वाटर बहुत जादा एब्सॉप कर लिया कोलन ने लाज हिंडस्टाइन ने तो यह है कब्स यह है कब्स जब आपका वाटर जो है वह जादा एब्सॉप कर ले कोलन तो अब इस सलसले में हम क्या करना चाहिए हमें सबसे पहली बात यह समझना चाहिए कि लोगों को जो गलत पहिमिया है हमें कब्स है देखें इसको कोई बिमारी नहीं है यह कब्स कोई बिमारी नहीं है लेकिन कुछ केसिस हैं जिसमें आपको डॉक्टर से मश्वरा लेना पड़ेगा केसिस में अभी आपको बताता हूँ इसके कॉसिस क्या है वह पहले आप सुनने सबसे पहली बात सबसे पहली बात जो लोग कब्स की शिकायत है कुछ लोग समझते कि हमें दिन में जो है दो तीन दफार वेस्ट पास हो रहा है तो हमें कब्स है कुछ लोग जो है वह थोड़ा कर सकता है तो वो समझते हैं यह कब्स नहीं है मैंने जो अनॉटमी समझाई है वह है कब्स विच इसकोल कॉंस्किपेशन सबसे पहली बात जो लोग पानी जादा नहीं पीजें कि पानी आपको कम से कम भी दो से तीन लीटर रोज पानी पीना है अगर आपको मैं पास करने में दर्द हो कि वहतना पानुल की साप्जों करें चादिशन माच्युट करें तक्यूलिब तूर्द आपको दर्द नौ स्टूल पास करने में सब्सक्राइब दूसरी बात जिनका स्लीप पैटन्ट सही नहीं है यह बात सुन ले हम भी इस चीज में जो है वो हंड्रेट परसंट जो है वो इसमें नाकाम हो जाते हैं कि हमारी स्लीप पैटन्ट सही नहीं तो छह से आठ गंडा आपको सोना है छह से आठ गंडा आपको अपनी बॉडी को रिकवर करना है सोना है रेस देना है उसके बाद जो लोग डाइटिंग पर होते हैं डाइटिंग के आप समझ लें डाइटिंग का मतलब मैंने पहली वीडियो में समझाया है वह मैं लिंक देदूंगा वो देख लिएगा डाइट होती है कुछ लोग जो हो खाना नहीं खाते और जब खाते हैं तो बहुत ज़्यादा खा लेते हैं यह कपस की निशानी है एक साहिए उसके बाद मेडिकल साइंस ने और लिटरेशन ने यह थाबित करें कि जो लोग फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते यह जरा सी फिजिक के जो होते हैं यह में चीज उसके बाद अगर आप बचना चाहते हैं तो आप मैं उन लोग की बात कर रहा हूं जो इस चीज को बिमारी समझते हैं लेकिन यह कुछ के सवावाले से कुछ वक्त के लिए तंग है या कुछ जो हैंको शुरू ही है तो आप फाइबर का स्तमाल ज्यादा करें फ्रूट्स खाएं ग्रीन वेजीटेबिस खाएं जो कि आपके डाइजेशन में आपको हेल्प परेगी कि वह जो है आपके स्टूल को जो है सही से और अराम से पास होने देगी तो यह उसके बाद इटिंग डिसॉडर जो है आपको नहीं रखना अपना यह मैं आपको बता तूँ कि इटिंग पैटर्ड जो है यह भी कॉस्टिपेशन की सबसे बड़ी अलामत है अगर आपका इटिंग डिसॉडर है जैसे मैंने बोला कि आप मील्स स्किप कर रहे हैं या एक दफ़ा नहीं क करना मेटबॉलिजम जितना फास्ट होगा उतना आपको वेस्ट स्टूल पास करने में और असानी होगी यह बने जबर इसके कि आपका डाइजेसिव सिस्टम स्ट्रॉंग नहीं है और आप नाचता नहीं कर रहे हैं तो आपको कॉंस्टिमेशन की शिकायत आ सकती है अनाट आपको करनी है और इन्शालला इससे आपको फायदा होगा मेरा खुद का एक्सपीरियंस है बहुत सो बॉड़ी विल्डर्स भी गुजरते हैं कॉंस्टिपेशन से लेकिन उनको हो जाता है जब वो कंपीट करते हैं आपने देखा होगा कि सबसे बड़ा मुसला बॉड़ी वेस्ट मेटीरियल पास हो रहा है और अगर आपको शिकायत है कि यार मैं जितना पास कर रहा हूं जितना मेरा स्टूल पास हुआ है उतना मैं सैटिस्वाइट नहीं हो मुझे लगता है कि अभी और होना है लेकिन आप फारिग हो जाते हैं जल्गी तो यह सबसे बड़ी अ चालामात है और यह सब्सक्राइं पादे काओं आपको डॉक्टर से आफको डिसक्स करना पर कि रहता है जो कि दूसरी बात कर आग anxi अगर आपको स्टूल वेस्ट स्टूल पास करने में थोड़ा सा ब्लड आया यह क्यों को फोट ऻानसा वेस्ट में स्टूल पे तो भी आ जादा वाश्रूम मतलब स्टूल पांस करने में शिकायत आ रही है तो जब भी आप डॉक्टर से मश्वरा करें और कुछ लोहों का जो होता है जो कॉंस्रिपेशन से बच्पन से होते हैं उनको यह होता है कि वह स्टूल के साथ साथ थोड़ा बहुत गोश्ट भी गोश्ट क कोई मेडिकल साइंस नहीं या फिटनेस के दुसमें दुनिया में यह कोई बिमारी नहीं है हमारे चैनल का मेंटीम क्या है यह है तो वरक हार्ट वरक और सेल्फ फिटनेस और फिजिकल एक्टिविटी पंप एंबर्ण यह ना पैसे इसलिए ही रखा है कि पंप आप करें और बर्न आपको आउटिव देने में जितना अच्छा आफ देने हैं यह तो यह थी और यह लोग समझें नहीं कि आपको कब्स है यह कोई बिमारी नहीं यह डिसॉर्टर्स की वज़ा से भी हो जाती है हमारे डेली शेडियूल में चेंजिस की वज़ा से भी कॉंसिबेशन हो जाती है तो यह थी आज की वीडियो उमीद है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी थोड़ी नंबी हो गई है लेकिन इस वीडियो बहुत जादा इंपॉर्मेटिव है पूरा देखिएगा जिसॉर्टर्स की वीफेट